नमस्कार, मैं हूं तोरल और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. बॉलीवुड अभिनेत्री रिचा चड्ढा को रणनीतिक मामलों में बोलना भारी पड़ गया है। मामले में इतना तुल पकड़ लिया कि रिचा चड्ढा को माफी मांगनी पड़ी है और सेना से अपने परिवार के जुड़ाव का हवाला देना पड़ा। इसके साथ ही गलवान पर किए गए अपने ट्वीट को भी उन्होंने डिलीट कर दिया है। आपको बता दें कि इसी मंगलवार को उत्तरी सेना के commander lieutenant general Upendra Dwivedi ने कहा था कि भारतीय सेना पोक को वापस लेने के लिए तैयार है और उसे सिर्फ सरकार के आदेश का इंतजार है। इसी बयान को कोट करते हुए अभिनेत्री ने ट्विटर पर लिखा, गलवान हाय कर रहा है। सोशल मीडिया की दुनिया में काफी मुखर रहने वाली रिचा चड्ढा को अंदाजा तक नहीं था कि लोग उनकी क्या गत बनाएंगे, वरना शायद ही इस तरह का ट्वीट करने से पहले हजार बार सोचती। सोशल मीडिया पर रिचा चड्ढा की इस पोस्ट को देखते हुए लोग भड़क उठे। कईयों ने उसके पोस्ट को शर्मनाक और अपमानजनक तक बताया।